नमस्कार दोस्तों, gl master YouTube channel पर आप सबका स्वागत है। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों हम लोगों का जो फैन कोड जो आ, सुपर सीरीज चल रहा है E C S T ten, तो हम लोगों को बेहतर जा रहा है, अच्छा रैंक भी आ रहा है और हम लोगों का भी क्लीन स्वीप हो रहा है। देखिए कैसा आ गया था लास्ट टी टेन में टीम दिया था मेरा टेलीग्राम चैनल पर, gl master Telegram channel, उधर देखिएगा। तो देखिए इधर से आ, कितना रैंक आया, सात सौ अठारह रैंक आया देखिए। और देखिए तीन लाख पंद्रह हज़ार जो स्पॉट था वहाँ पर सात सौ अठारह रैंक आया। आ, मेरा कैप्टन सही ठीक सही तरीके से हो गया था, लेकिन मेरा वीसी थोड़ा सा गलत चॉइस हो गया था। देखिए कैसा टीम था, देखिए इस सेम टीम में जी gl master Telegram channel पर दिया था। उम्मीद है आप लोगों को भी क्लीन स्वीप हुआ होगा और बहुत अच्छा विनिंग भी हुआ है। तो आप लोग तो रिजल्ट तो नहीं भेजते हो तो कोई बात नहीं, बार बार मैं नहीं बोलता हूँ, नहीं बोलना चाहता हूँ। देखिए इधर से कैप्टन कितना पॉइंट दिया है, इधर से देख लीजिए, आर उमा थक देखिए दो सौ अस्सी पॉइंट दिया और वी सी देखिए हमारा ज़्यादा पॉइंट नहीं दे पाया था। अगर मैं डी महाराजे को नहीं तो आर सिंह संधू को नहीं तो एम सिंह को अगर वी सी देते थे तो हम लोगों का और भी ज़्यादा पॉइंट आ जाता और जीएल के आसपास हम लोग पहुंच जाते। ठीक है दोस्तों, और भी अच्छा रैंक आ जाता तो और भी अर्निंग हो जाता। तो कोई बात नहीं, ऐसा तो होता रहता है हर वक्त, तो सही तरह से तरीका से तो हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर पाए पाऊँगा। तो कोशिश करूँगा आप लोग मेरे को सपोर्ट कीजिएगा और मेरे वीडियो को आप लोग लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर मेरे चैनल पर कोई नए हो तो मैं उसके लिए बताना चाहता हूँ कि आप लोग प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ऐसी तरह की विनिंग पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन ज्वाइन कैसे करना है कि जो आप लोग वीडियो मेरा देख रहे हो उसका टाइटल पर क्लिक कीजिए और आप लोग डिस्क्रिप्शन पे चले जाइएगा, उधर थोड़ा सा ढूंढ लेंगे तो उधर देख दे, देखोगे मिल जाएगा एक ब्लू कलर के लिंक है माई टेलीग्राम चैनल, वो क्लिक कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइएगा, gl master Telegram channel. और उसके नीचे भी एक ग्रुप है टेलीग्राम ग्रुप, उधर मैं रिजल्ट भेजने के लिए मैं ग्रुप भी खोला हूँ, लेकिन कोई काम का नहीं रहा रहा है क्योंकि कोई भी रिजल्ट नहीं भेजते हैं एक दो छोड़कर। तो कोई बात नहीं, आप लोग अगर नए हो तो आप लोग देखिएगा, अगर ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, ये तो था E C S T ten match. और मैं जो match के बारे में बता बताना चाहता हूँ और कवर करूँगा वो है वो है women's T twenty Commonwealth game जो कल शुरू हो रहा है Australia women versus India women के बीच में। तो ये match मैं कवर करने वाला हूँ, ये match अच्छा जा सकता है। तो ये match का जो पिच कैसा होगा वो मैं दिखाऊंगा। और आ, जो ऑस्ट्रेलिया women's और इंडिया women's रिसेंटली बहुत बहुत सारे मैचेस खेल के आ रही है और उधर से T ट्वेंटी भी खेल के आ रही है। ऑस्ट्रेलिया के तो रिसेंट आयरलैंड सफ़र था और इधर से इंडिया का श्रीलंका का सफ़र था, तो दोनों ही सीरीज़ जीत कर आई है T ट्वेंटी सीरीज़। तो वो हम लोग कुछ scorecard हाँ T ट्वेंटी का देख लेंगे और scorecard देख लेंगे तो हम लोगों का उम्मीद मालूम हो जाएगा कौन सा प्लेयर कितने नंबर पर आ रही है और कितने ओवर बॉल डाल रही है और तो कौन सी बॉलर डेथ ओवर पर बॉल कर रही है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन हम लोगों को मिल जाएगा scorecard से। तो इधर से हम लोग scorecard पहले देख लेंगे और मैं उसके बाद Dream11 पर क्या टीम कॉम्बिनेशन बनाना चाहिए और क्या बन रहा है वो भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए दोस्तों पहले शुरू करता है scorecard के दिख दे, देख देखकर उसके पहले मैं pitch report दिखा देना चाहता हूँ। चलिए देखिए दोस्तों, ये match जो होने वाला है वो है ग्राउंड जो है एजबस्टन, देखिए बार्मिंगहम, एजबस्टन बार्मिंगहम में ये match होने वाला है। और पिच देखिए, पिच इधर है, the pitch and the condition at the Edgbaston are expected of the of offer enough help for the batters and bowlers throughout the entire match. तो बैटर्स को भी मतलब बैट्समैन को भी मदद मिलेगा और थोड़ा सा बॉलर्स को भी मदद मिलेगा। कौन सा बॉलर देखिए, there will be a good amount of bounce available on the wicket that will surely help the fast bowlers. तो फास्ट बॉलर्स को थोड़ा सा हेल्प मिलने वाला है। तो जो बाउंस देने वाला है, जो बाउंस करने वाला फास्ट बॉलर है वो वही थोड़ा सा विकेट लेके जा सकती है। तो Edgbaston normally offers a flat track. Edgbaston normally क्या होता है, फ्लैट ट्रैक होता है, मतलब बैटिंग के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। And things will be favourable for the batters as well. तो बैटर्स को ज़्यादा फेवरेबल है, मतलब हम हेल्प मिलेगी। और therefore picking more of batters and bowlers in your respective dream fantasy teams will be a good option. तो इसलिए हम लोगों को क्या करना है, फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा से ज़्यादा पिक करना है और सेकेंड इनिंग्स में जो स्पिनर आएगा तो स्पिनर को हम लोगों को पिक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा ऊपरी क्रम की बैट्समैन को पिक कर लेना है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए टीम फॉर्म गाइड देखिए इधर से ऑस्ट्रेलिया women's जो रिसेंट लास्ट जो match खेलकर आ रही है, इधर से देखिए नो रिजल्ट था तीन और दो match खेल पाए थे पाई थी। देखिए वो दो दोनों के दोनों match ही विन विन करके आ रही है। और इधर से इंडिया women's की देखिए रिसेंट लास्ट चार match खेली थी, उधर से देखिए दो match जीत कर आ रही है। तो ऐसा था दोनों टीमों का कंडीशन और pitch report. तो हम लोग उसके बाद क्या करेंगे, scorecard देख लेंगे। देखिए दोस्तों, इधर श्रीलंका वुमेन के साथ इंडिया वुमेन की एक match हुई थी हुई थी। देखिए श्रीलंका वुमेन ने पहले बैटिंग किया था। देखिए इधर से श्रीलंका women's का तो बैट्समैन को हम लोगों को ज़रूरत नहीं है। देखिए इधर से बॉलिंग सेक्शन में देख लीजिए इंडिया women's की, इधर से देखिए रेणुका सिंह देखिए चार ओवर छब्बीस रन एक विकेट। दीप्ति शर्मा ने दो विकेट लिए, चार ओवर में दो विकेट लिया था। देखिए सिमरन बहादुर दो ओवर चौदह रन, कोई विकेट नहीं मिला था। राधा यादव को देखिए तीन ओवर पंद्रह रन एक विकेट, इकोनॉमी बहुत शानदार है। पूजा वस्त्राकर देखिए चार ओवर में अठारह रन, सिर्फ अठारह रन दिया था और एक विकेट मिला था। और हरमनप्रीत कौर जो कैप्टन है टीम की इंडिया women's की, वो है तीन ओवर बारह रन देकर एक विकेट लिया था। तो ये था बॉलिंग सेक्शन का ऑप्शन, परफॉर्मेंस। इधर से देखिए बैटिंग सेक्शन में क्या हुआ था हुआ था देखिए स्मृति मंधाना देखिए थर्टी नाइन रन बनाया था, शेफाली वर्मा सत्रह रन बनाया था दस बॉल में, और सबने ही मेघाना देखिए दस बॉल पे सत्रह रन बनाया था। शेफाली वर्मा बहुत हार्ड हिटर बैट्समैन बैट्समैन है, तो ये हम लोगों को याद रखना है। लेकिन hit and time miss hit and time miss का हिट एंड मिस का प्लेयर है, तो तो हम लोगों को यह ये याद रखना है। और हरमनप्रीत कौर देखिए सेकंड डाउन पर आ रही है, थर्टी वन रन बनाई है। जेमिरा जेमिमा रॉड्रिक्स ये थोड़ा सा रुक कर खेलती है, तो अगर ऊपरी क्रम के कोई दो एक दो ओवर दो वो में बैट्समैन अगर जल्दी आउट हो जाती तो जेमिमा रॉड्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ये थोड़ा सा रुक कर खेलती है। ठीक है दोस्तों, यस्तिका भाटी विकेट कीपिंग सेक्शन में ये भी आ, बहुत अच्छा प्लेयर है। और दीप्ति शर्मा देखिए बहुत नीचे आ रही है और देखिए पाँच रन बनाई थी। ठीक है दोस्तों, तो इधर से देखिए एक सौ सत्ताईस रन बना लिए थी इंडिया women's की, तो जीत जीत गई थी। तो इधर से और एक scorecard हम लोग को देख लेना चाहिए। इधर से देखिए दोस्तों और एक match हुआ था। देखिए इंडिया वुमेन ने पहले बैटिंग की थी, देखिए शेफाली वर्मा देखिए ओपनिंग किया था हार्वर्ड की तरफ, और स्मृति मंधाना देखिए एक रन बनाया था, और शेफाली वर्मा थोड़ा सा फॉर्म में आ गई आ गई है। ये जो वर्ल्ड कप चल रही चल रहा था उधर से शेफाली वर्मा उतना अच्छा फॉर्म में नहीं था, तो लेकिन अभी थोड़ा सा फॉर्म में आ गई है। स्मृति मंधाना देखिए एक रन, सबन सबन नहीं मेघाना देखिए जीरो रन, हरमनप्रीत कौर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तीन से चार ओवर डालेगी और देखिए सेकेंड डाउन पर बैटिंग करने के लिए आएगी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाली है और कैप्टन का अच्छा चॉइस है, वीसी कैप्टन वीसी का अच्छा चॉइस है। और जेमिमा रॉड्रिग्स देखिए बोला था ना रुक कर खेलती है, सत्ताईस रन पर छत्तीस रन बनाया था। और ऋचा घोष देखिए ग्यारह रन, पूजा वस्त्रकर चौदह रन। पूजा वस्त्रकर भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है पूजा वस्त्रकर, क्योंकि पूजा वस्त्रकर कभी कभी जब जो टीम की ज़रूरत पड़ती है ना तब क्या होता है, बहुत ऊपरी क्रम में आकर हिट करने के लिए उसको भेजा जा सकता है, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दो से तीन ओवर तो कन्फर्म बॉलिंग डालेगा, बॉलिंग भी अच्छा डालता है। और अब पिच तो आप लोग देख ही लिए हो, पिच कंडीशन वहाँ तो उधर तो फास्ट बॉलिंग बॉलिंग का भी बहुत हेल्प मिलने वाली है, तो इसलिए पूजा वस्त्रकर फास्ट बॉलर है और जो बाउंस वो भी अच्छा देती है, तो इसलिए पूजा वस्त्रकर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। उसके बाद देखिए दीप्ति शर्मा तो बहुत नीचे आ रही है। अगर आप लोग देखिएगा अगर पहले बॉलिंग आ रही है तो आप लोग दीप्ति शर्मा को लेके चल सक चल सकते हो, लेकिन मैं तो ड्रॉप करने वाला हूँ दीप्ति शर्मा को। ठीक है दोस्तों, तो सत्रह रन बनाई है। तो ये इधर इधर देखिए बॉलिंग सेक्शन में क्या हुआ था, इधर से रेणुका सिंह पच्चीस रन बनाया था, कोई विकेट नहीं मिला था, सॉरी पच्चीस रन देकर चार विकेट चार ओवर में कोई विकेट नहीं मिला था। दीप्ति शर्मा एक विकेट लिया था। राधा यादव बहुत फॉर्म में था श्रीलंका टूर में। ठीक है, राधा यादव का आप लोग देखकर चलिएगा थोड़ा सा। पूजा वस्त्रकर देखिए चार ओवर तेरह रन, मात्र तेरह रन देकर एक विकेट लिया था। राजेश्वरी गायकवाड़ एकदम फॉर्म में नहीं है, तो आप लोग इसको छोड़कर जा सकते हो। हरमनप्रीत कौर देखिए दो ओवर सत्रह रन कोई विकेट नहीं मिला। शेफाली वर्मा को भी बॉलिंग का अपॉर्चुनिटी मिला था, देखिए दो ओवर दस रन एक विकेट लिया था। तो ये था इंडिया women's का scorecard. तो अभी हम लोग ऑस्ट्रेलिया women's का कुछ रिसेंट scorecard देख लेते हैं जो आयरलैंड में सीरीज चल रहा था। तो दोनों match ही शायद हुआ था, बाकी जो match था वो जो रेनी रेनी रेन के कारण वो स्टॉप हुआ था। तो चलिए दोस्तों ऑस्ट्रेलिया women's का दो scorecard है वो देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इधर ऑस्ट्रेलिया वुमेन के साथ आयरलैंड की match था, एक match जो ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने पहले बैटिंग किया था। देखिए एलिसा हेली इधर इतना परफॉर्मेंस देखे नहीं दिखा पाई थी और इतना फॉर्म में नहीं है, तो आप लोग थोड़ा सा सोच कर चलिएगा, लेकिन इसको तो लेना ही पड़ेगा क्योंकि विकेट तो बोल रही है कि बोल रहा है कि वो बैटिंग सरफेस हो, इसलिए फ्लैट पिच है, ये तो फ्लैट पिच में बहुत कम पर आएगी, तो इसको हम लोग पिक कर चलेंगे और विकेट कीपिंग भी करेगी, तो इसलिए हम लोगों को स्टम्पिंग कैचिंग का भी थोड़ा सा पॉइंट दे देगी। तो इसलिए एलिसा हेली बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। फॉर्म में नहीं है लेकिन फ्लैट पिच है, बोल कौन बोल बोल जाए कि ये हंड्रेड मार जाए, तो इसलिए आप लोग इसको छोड़ना मत क्योंकि ये बहुत अच्छा बैट्समैन है, ठीक है दोस्तों, और बहुत हार्ड हिटिंग करता है करती है। इधर से देखिए बेथ मूनी तो ओपनिंग करेगा करेगी एलिसा हेली के साथ। उसके बाद मेग लैनिंग देखिए सेवेंटी फोर रन बनाए बनाई थी। उसके बाद तहिला मैकग्रथ देखिए तहिला मैकग्रथ बॉलिंग नहीं कर रही है, तो उम्मीद है इंडिया women's के अगेंस्ट बॉलिंग कर सकती है। और देखिए सत्तर रन बनाई थी पैंतालीस बॉल पर। और रेचल हाइन्स देखिए पाँच बॉल पर ग्यारह रन और एशले गार्डनर देखिए तीन बॉल पर पाँच रन। रेचल हाइन्स लेकिन बहुत नीचे आ रही है, ठीक है दोस्तों। तो इधर से देखिए बॉलिंग सेक्शन में क्या हुआ हुआ था, देखिए मेगन शूट मेगन शूट देखिए इधर से तीन ओवर सोलह रन दो विकेट। डार्सी ब्राउन देखिए चार ओवर अठारह रन एक विकेट। डार्सी ब्राउन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसका सिलेक्शन परसेंट बहुत ज़्यादा कम है और ये अच्छा बॉलिंग करता कर लेती है और जो फास्ट बॉलिंग है तो इसलिए फास्ट बॉलिंग को थोड़ा सा हेल्प मिल रहा है पिच में, तो इसलिए डार्सी ब्राउन को आप लोग देखकर नज़र पर रखिएगा डार्सी ब्राउन को, क्योंकि इसका सिलेक्शन परसेंट बहुत कम है। और इसके बाद देखिए जैसे जेस जोनासन देखिए चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, बहुत अच्छा प्लेयर है और बहुत अच्छा बॉलिंग भी कर लेती है, स्पिनिंग कर लेती है। और अन्नाबल सुदरलैंड देखिए तीन ओवर में छब्बीस रन और असले गार्डनर तीन ओवर आठ रन को विकेट नहीं मिला था। एलाना किंग देखिए एलाना किंग हर match में दो तीन चार करके विकेट ले रही थी, तो इसलिए एलाना किंग बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है दोस्तों। और देख लीजिए देखिए ये match तो आयरलैंड वुमेन हार हार गई थी। और एक scorecard देख लेते हैं। इधर से दोस्तों देखिए आयरलैंड के साथ ही एक match था। देखिए आयरलैंड वुमेन ने पहले बैटिंग किया था। इधर से देखिए ऑस्ट्रेलिया के women's की जो बैटिंग बॉलिंग परफॉर्मेंस देखिए, मेगन शूट एक विकेट, डार्सी ब्राउन दो विकेट, ताहला मैकग्रथ देखिए सिर्फ दो ओवर डाली थी, सत्रह रन एक विकेट। अलाना किंग देखिए तीन चार ओवर नौ रन सिर्फ नौ रन दिया था और ये तीन विकेट लिया था। एशले गार्डनर तीन ओवर चौदह रन कोई विकेट नहीं मिला था। निकोला कैरी चार ओवर उन्नीस रन एक विकेट, ये भी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसका भी सिलेक्शन कम है और ये भी फास्ट बॉलिंग डालती है, तो इसलिए इसको भी आप लोग नज़र पर रखिएगा। तो इधर से देखिए जब बैटिंग करने उतरी देखिए एक विकेट खोकर सारे के सारे रन चेस कर लिया था ऑस्ट्रेलिया women's ने। देखिए एलिसा हेली देखिए उतना परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही है और तो एलिसा हेली देखिए ग्यारह बॉल पर दस रन, बेथ मुनी देखिए पैंतालीस रन और मेग लैनिंग देखिए थर्टी नाइन रन बनाई थी। तो ये था ऑस्ट्रेलिया women's का सारे scorecard, जो रिसेंट जो दो दो scorecard था वो मैं दिखा रहा दिखा रहा हूँ और दिखा चुका हूँ। तो आप लोग अगर वीडियो पर अच्छा लग रहा है, वीडियो को अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे लाइक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट पर बता दीजिएगा कैसा लग रहा है, कैसा नहीं लग रहा है। और जो मेरे चैनल पर नए हो उसके लिए मैं बताना चाहूँगा आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाइएगा और उसके साथ साथ मेरा जो यूट्यूब चैनल है वो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि उधर अगर मैं कोई नया match का वीडियो डालूंगा तो आपको आप लोगों के तुरंत आप लोगों के पास तुरंत नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो मिस मत कीजिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे दे, दे चुका हूँ और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जब Dream11 पर टीम कॉम्बिनेशन बनाऊंगा। तो दोस्तों प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों Dream11 पर क्या कॉम्बिनेशन अभी बन रहा है वो देख लेते हैं पहले। देखिए दोस्तों इधर से मैं पहले एक match टीम बनाकर रखा हूँ। इधर से देखिए, इधर से पहले मैं बॉलिंग सेक्शन में चला आता हूँ। देखिए इधर से डार्सी ब्राउन को लिया हूँ, इधर से एलाना किंग को लिया हूँ और जोनासन को लिया हूँ और इधर से ताहिला मैग्रथ को लिया हूँ। ठीक है दोस्तों, बॉलिंग सेक्शन में डार्सी ब्राउन को क्यों लिया हूँ, क्योंकि फास्ट बॉलर को थोड़ा सा हेल्प मिल रही है तो इसलिए डार्सी ब्राउन को पिक किया हूँ। और ये match ये जो टीम मैं बनाया हूँ मैं ऑस्ट्रेलिया women's के पहले बॉलिंग कर रहा है ये सोचकर आ, कर रही है उस ये सोचकर। उसके बाद देखिए एलाना किंग तो बहुत फॉर्म में है और स्पिनिंग स्पिन कर लेती है और बहुत फॉर्म में है, तो इसलिए एलाना किंग को हम मैं पिक करके चल रहा हूँ। जोनासन तो बहुत ज़्यादा बॉलिंग कर लेती है, अच्छा बॉलिंग कर लेती है और स्पिनिंग भी कर लेती है, तो जोनासन को हम लोग पिक करके चलेंगे। और इसके बाद देखिए ताहिला मैग्राथ, क्योंकि इसके हमें मेरा उम्मीद है कि इंडिया women's के साथ ताहिला मैग्राथ बॉलिंग कर सकती है, क्योंकि इंडिया women's तो आयरलैंड की women's के से तुलना में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है आयरलैंड की तरह तुलना में। लेकिन इधर से तो ऑस्ट्रेलिया का पल्ला भारी है और ऑस्ट्रेलिया ही ज़्यादा से ज़्यादा टीम बन जो है विन करने की दावेदारी रखती है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया women's बहुत ज़्यादा स्ट्रांग टीम है इंडिया women's के तुलना में, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया women's हाल ही में वर्ल्ड कप जीत कर आ रही है। ठीक है दोस्तों, और इधर से देखिए ताहिला मैग्राथ को मैं लेकर चल रहा हूँ, क्योंकि ये बैटिंग सेक्शन में हम लोगों को काम पर आ जाएगा और अगर दो से तीन ओवर बॉलिंग डालेगा तो ये फास्ट बॉलर डाल फास्ट बॉलिंग कर लेती है, तो इसलिए फास्ट और जो बाउंस देता है बहुत अच्छा बाउंस भी देता है, तो इसलिए ताहिला मैग्राथ को मैं, मैं पिक करके चल रहा हूँ। और इसके बाद देखिए इधर से राधा यादव को लिया हूँ, क्योंकि राधा यादव बहुत फॉर्म में था फॉर्म में थी जो श्रीलंका women's के साथ match थी T twenty, तो इसलिए राधा यादव को मैं पिक करके चल रहा हूँ। इधर से देखिए मैं अभी मैं दीप्ति शर्मा को ले नहीं लिया हूँ और जैसे हरमनप्रीत कौर को लिया हूँ, क्योंकि ये दो से तीन ओवर तीन ओवर तो डालेगा ही डालेगा और सेकंड डाउन पर बॉलिंग करने बैटिंग करने के लिए आ रही है। उसके बाद देखिए पूजा वस्त्रकर को लिया हूँ, क्योंकि ये फास्ट बॉलिंग का थोड़ा सा हेल्प मिल रही है, तो इसलिए पूजा वस्त्रकर को लिया हूँ और थोड़ा सा हार्ड हिटिंग भी कर लेती है, तो इसलिए मैं पूजा वस्त्रकर को पिक किया हूँ। इधर से देखिए मैं बैटिंग सेक्शन में मेग लैनिंग, बेथ मूनी जो ओपनिंग करेगी फर्स्ट डाउन पर आएगी मेग लैनिंग, और ओपनिंग इधर से क्विक कीपिंग सेक्शन में देखिए एलिसा हेली भी करेगी। और एलिसा हेली से हम लोगों को क्या काम होगा, क्योंकि मैं पहले ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स पहले बॉलिंग कर रही है और स्ट्रॉन्ग टीम है, ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया women's के विकेट गिरने के चांसेस है, इसलिए कैचेस स्टंपिंग इसका ज़्यादा भी ज़्यादा पॉइंट तो एलिसा हेली को मिलने वाली है और ओपनिंग भी कर रही है, तो इसलिए ये भी कैप्टन का अच्छा चॉइस है। लेकिन अभी तो फॉर्म में हाल ही में फॉर्म में नहीं है, लेकिन फॉर्म में आने से ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, तो इसलिए एलिसा हेली को सिलेक्शन परसेंट तो कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइस में बहुत कम है कम है तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा रिस्क लेकर एलिसा हेली को अगर कैप्टन दे देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। उसके बाद देखिए मैं स्मृति मंधाना को लिया हूँ बैटिंग सेक्शन में, ठीक है दोस्तों, क्योंकि शेफाली वर्मा के लिए नहीं लिया हूँ क्योंकि वो हिट एंड टाइप मिस के प्लेयर है, तो इसलिए मैं शेफाली वर्मा को अभी नहीं पिक कर चल रहा हूँ। तो दोस्तों ये था मेरा टीम कॉम्बिनेशन। इधर से मैं टी मैकग्राथ को कैप्टन दिया हूँ क्योंकि ये उम्मीद कर रहा हूँ कि ये तीन से चार ओवर बॉलिंग डाल सकती है, इसलिए मैं टी मैकग्राथ को ले रहा हूँ और सेकंड डाउन पर ज़्यादा बैटिंग कर लेगी तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है दोस्तों। और इधर से देखिए मैं बेथ मुनी को वीसी देकर चल रहा हूँ, नहीं तो आप लोग क्या करेंगे इधर इधर से आप लोग हाँ हरमनप्रीत कौर को भी आप लोग कैप्टन नहीं तो वीसी देकर चल सकते हो। मैं अभी हरमनप्रीत कौर को ही वीसी देकर चल रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। इधर से देखिए तो ये मेरा टीम कॉम्बिनेशन। और इधर से आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन का चॉइस तो मैं बता दिया हूँ, एलिसा हेली है एलिसा हेली है, मेग लैनिंग भी है, बेथ मुनी भी है, स्मृति मंधाना भी है। ये थोड़ा सा वीसी का ऑप्शन मिले होगा, कैप्टन नहीं बनेगा आ, मेरे के मेरे मतलब से। और जैसे देखिए हरमनप्रीत कौर तो है ही है, टहल मैग्रथ है, और जैसे डार्सी ब्राउन जो रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन का चॉइस है। इधर से देखिए Darcie Brown risky captain vice captain का चॉइस है, और इधर से एलेना किंग भी, भी रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइस है, ठीक है दोस्तों। ये सारे कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइस मैं बता दिया हूँ और इसके भी जो रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन कौन है वो भी मैं बता दिया हूँ। तो ये तो था अगर ऑस्ट्रेलिया women's के पहले बॉलिंग करेगी तो ऐसा टीम, तो ये जब ऑस्ट्रेलिया women's की टीम पहले बैटिंग करेगी तो क्या टीम होगा, तो थोड़ा सा यही टीम होने वाली है, उतना ज़्यादा चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा टीम ही भी आप लोग रख सकते हो, ठीक है दोस्तों, कोई बात नहीं। और तब आप लोग क्या करेंगे, इधर से आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन अगर एलिसा हेली को भी देके चल सकते हो, हरमनप्रीत कौर को वीसी दे सकते हो, नहीं तो इधर से ताहिला मैकग्राथ को वीसी दे सकते हो, नहीं तो आप लोग क्या करेंगे एलेना किंग को भी वीसी देकर चल सकते हो। क्योंकि मैं उम्मीद कर रहा हूँ एलिसा हेली, बेथ मुनी और मेग लैनिंग बहुत ज़्यादा रन बनाकर एक बहुत बड़ा आ, स्कोर खड़ा करेगी, तो इधर से एलेना किंग को बहुत फ़ायदा मिलने वाली है, क्योंकि ये स्पिन बॉल कर लेती है और बहुत फॉर्म में भी है और ज़्यादा रन बनाएगी। तो आप लोग ये मानकर चलिएगा, हर बार ये मानकर चलिएगा जो सेकेंड इनिंग स्पिनिंग का बहुत कम पर आने वाली है, तो क्योंकि इसको ही ज़्यादा से ज़्यादा हिट करने की कोशिश करेगी तो विकेट भी गिरेगी। और महिला match में मतलब women's match में ज़्यादा से ज़्यादा क्या काम पर आती है, उनमें जो स्पिनिंग स्पिनर स्पिन बॉल कर लेती है वही प्लेयर ज़्यादा से ज़्यादा काम पर आने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो बहुत ज़्यादा हीट होने वाली है, तो इसलिए एलेना किंग को हम वीसी देकर चल सकते हैं अगर ऑस्ट्रेलिया women's की टीम पहले बैटिंग कर रही है तो। और आप क्या करेगी करेंगे आप लोग देखिए एलिसा हीली थोड़ा सा ऑफ फॉर्म में है, तो इसलिए आप लोग बेथ मूनी को कैप्टन दे दे सकते हो, नहीं तो आप लोग क्या करेंगे बेथ मूनी और मेग लैनिंग को एक एक captain vice captain combo combo बना के चल सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे करके आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करके ज़्यादा से ज़्यादा टीम बनाइए और जीएल खेलिए। और मैं तो टीम दे ही दूंगा मेरा टेलीग्राम चैनल पर, तो आप लोग जो नए हो अगर आप अभी भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हो तो आप लोग ज़रूर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वो है मेरा टेली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप लोग टाइटल पर क्लिक क्लिक कीजिए, मेरा वीडियो जो दो आप लोग देख रहे हो, और उसके साथ आप लोग डिस्क्रिप्शन पर चले जाइएगा और उधर से आप लोग क्लिक करके जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। जो ब्लू कलर के लिंक है वो आप लोग देख लीजिएगा थोड़ा सा। तो उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा है और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो था, उम्मीद है। तो अगर इन्फॉर्मेटिव वीडियो है तो प्लीज़ कमेंट पे बता दीजिएगा कितना इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और नहीं है। ये भी अगर नहीं है तो अगर ये भी अब आप लोग बता दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए, अगर आप लोगों को दुआ मिलेगी और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा प्यार मिलेगी तो। और ऐसे तरह के विनिंग हम लोग करते रहेंगे। आप लोग ज़रूर आप लोग मेरे को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और मेरा वीडियो को आप लोग दोस्तों के बीच प्लीज़ शेयर शेयर कीजिएगा और मेरा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।